हेलो दोस्तों अगर आप भी से विद्याले और कालेज के स्टुडेंट हैं तो हमारे इस वीडियो के साथ बने रहे हैं हम इस वीडियो में बताएंगे कि आप एक्जाम में प्रमोट होंगे या नहीं अगर होंगे तो कब होंगे तो आईए वीडियो को हम सुरू करते हैं हेलो तोस्तों मैं स्वागत करता हूँ आपके अपनी यूट्यूब चैनल टेक्निकल टेवल में जैसा कि अब देख सकते हैं कि लिखा है कोरोना संकमर के बड़ते मामलों को देखते हुए भी सिवे दियाल है और कालेजों की लंबित परिच्छा यानि की पेंडिंग एक्जाम अबरत किये जा सकते हैं यहाँ यह भी लिखा है कि अगर प्रमोट होते हैं तो आंदरिक आकलन तथा पिछले सेमेस्टर के पदरसन के अधार पर संभी को प्रमोट करने की तयारी हो रही है और इससे रिलेटर्स सुचना एक से दो दिनों में आ जाएगी यहाँ भी देखिए जैसा कि लिखा हुआ है अगले एक से दो दिनों में जारी हो जाएगी संसोजित गाइडलाइन तो आए आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है जो विशुपिद्याले वा कालेज आनलाइन या फिर घर बैठे इचातरों से ओपन बूख जैसे तरीके से परिच्छा कराने में सच्चम होंगे उन्हें इसे लेकर छूट भी मिलेगी वैसे तो महजूदा परिस्तितियों को देखते हुए परिच्छा कराने से हाथ खड़े कर लिए हैं आगे बढ़ने से पहले आपको यह भी बताते हैं कि यह न्यूज आज ही के न्यूज पेपर में प्रकासित हुई है मरूज आला के तो यह न्यूज बिल्कुल सही है और फिर आगे पर देखते हैं क्या लिखा है कोरोना संक्रमट के खतरे को देखते हुए मानुस अंसादन विकास मंतरा रही से पहले से बियस्ती और आईसी एस्ती की दसमी और बारामी की लंबी परिच्छाएं रद कर चुका है जैसा कि आप लोगों को भी बता होगा तथा जो परिच्छाएं एक से पंदर जुलाई के बीच होनी थी उन्हें फिलाल कोरोना संक्रमट के खतरे को देखते हुए पिस पिद्याले और काले जोने भी इसे रूख रखा है शुत्रों की माने तो यूशी जी इन परिच्छाओं को लेकर अगले एक से दो दिनों में फैसला लेगी जी हां तो इस तो ये फैसला बहुत बड़ा होने वाला है अगले एक से दो दिनों में आ जाएगा जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि अल्लार 2 के गार्डलाइन में सैचरिक संस्तानों को 31 जुलाई तक बंद रखने का आदेश दिया गया है हालाकि सुत्रों की मानों तो प्रमोशन की चांग सो बहुत जादे लग रहे हैं लेकिन अभी असपास रूप से कहा नहीं जा सकता है इसलिए आप नियमित रूप से पढ़ते रहे हैं तो वाइस कैसे लगी वीडियो आप हमें कमेंट लाइक से जरूर बताएं धन्यवाद हुआ हुआ है